Madhya Pradesh Public Service Commission ने फाइनली 2020 का जो PT एग्ज़ाम था वो ले लिया है। 25 July 2021 को इसका एग्ज़ाम हुआ है। हम लोग कट ऑफ के बारे में बात करेंगे। जनरली जो कट ऑफ है वो दो चीज़ों पे काफ़ी निर्भर करता है। पहला कि Madhya Pradesh Public Service Commission कितना क्वेश्चन गलत नहीं किया है। गलत नहीं किया है का मतलब ये है कि जैसे एक क्वेश्चन है इस बार, राजा वीर सिंह देव की राजधानी कहाँ थी, जो चार ऑप्शन दिए गए हैं उसमें वहाँ पर ओरछा नहीं है, तो हो सकता है कि इस क्वेश्चन को Madhya Pradesh Public Service Commission delete कर दे और इसका मार्क्स जो है इक्वली अलॉट कर दिया जाए सारे कैंडिडेट्स को। तो ये एक ही क्वेश्चन इस तरह से दिख रहा है, यानी कि पेपर जो है, पेपर में गलती अभी पहले बार देखने में हो सकता है कि नेक्स्ट और हम लोग क्वेश्चन देखें तो उसमें गलतियां हो सकती हैं, लेकिन पहले अटेम्प्ट में ये देखने के बाद ये पता चलता है कि इस पेपर में Madhya Pradesh Public Service Commission ने अपने तरफ से ज़्यादा गलती नहीं की है, है गलती एक दो क्वेश्चन में। और दूसरा क्वेश्चन इस तरह से है कि जैसे कि उन्होंने पूछा है कि मध्य प्रदेश की मुख्य फसल क्या है। बहुत सारे कैंडिडेट्स चावल, गेहूं, बाजरा में कंफ्यूज हो सकते हैं और ख़ासकर बाजरा और गेहूं में, लेकिन अब ये Madhya Pradesh Public Service Commission के मेंटेलिटी पर डिपेंड करता है कि वो क्या आंसर दे रहे हैं। तो इस तरह से देखा जाए तो काफ़ी वेरिएशन नहीं है गलत होने या ना होने का। तो इस तरह से हम लोग कह सकते हैं कि पेपर अच्छा था प्रीवियस ईयर के मुकाबले। और दूसरा जो फैक्टर होता है वो खुद का, यानी कि कैंडिडेट जैसे हमने एग्जामिनेशन में अपीयर लिया तो हमने कितने क्वेश्चन गलत नहीं किए हैं या कितने क्वेश्चन गलत किए हैं, इस पर डिपेंड करता है कि मान लीजिए कि जो हमें क्वेश्चन आता था उसको हमने गलत कर दिया, ये काफ़ी बड़ा फैक्टर है। मान लीजिए कि दो या तीन से ज़्यादा इस तरह के क्वेश्चन गलत हो गए हैं जो आने थे और जो कि सही होने थे, फिर भी हमने गलत किया, तो उसका इम्पैक्ट काफ़ी निगेटिव पड़ता है हमारे रिजल्ट पे। तो ये दो बातें हैं। इस तरह से कट ऑफ यदि हम लोग देखें तो इस बार 150 के आसपास जाने की संभावना है। 2019 में 146 गया था, 2018 में 138 गया था, जबकि पोस्ट जो थी वो वेरी कर रही थी। 2019 में 396 पोस्ट थी, इस बार 260 के आसपास पोस्ट हैं और लगभग 2.5 लाख से स्टूडेंट तो अपीयर हुए ही होंगे। अभी ऑफिशियली इसका डाटा नहीं है हमारे पास, लेकिन हम लोग एज्यूम कर लेते हैं कि 2.5 लाख से स्टूडेंट अपीयर हुए होंगे। और हम लोग ये भी जानते हैं कि Preliminary Examination में निगेटिव मार्किंग नहीं होती है Madhya Pradesh Public Service Commission में। 200 मार्क्स के टोटल क्वेश्चंस होते हैं, 100 क्वेश्चंस होते हैं। 150 का मतलब है कि लगभग 75 जो क्वेश्चन है वो हमारे करेक्ट होने चाहिए।
नेक्स्ट 2018 का जब हम लोग कट ऑफ का एनालिसिस करते हैं तो कुछ इस तरह से दिखेगा वो, अनरिजर्व मेल 138, अनरिजर्व फीमेल 128 यानी कि जनरल कैंडिडेट का है। उसी तरह से SC female, SC male, OBC female, OBC male, ये कट ऑफ देखने के बाद वेरी करता है। जैसे कि मेल और फीमेल में जनरली क्या होता है कि 8 से 10 मार्क्स वेरी कर सकता है, लेकिन ये उस पेपर पर डिपेंड करता है और उस ईयर में डिपेंड करता है कि क्या कंडीशन है। हम लोग इस बेसिस पर यदि पूरा एनालिसिस करें पेपर को तो हो सकता है कि जो जनरल कैटेगरी के कैंडिडेट्स हैं 146 से 148 मार्क्स, 146 मार्क्स का मतलब है 73 क्वेश्चन और 170, 148 का मतलब है 74 क्वेश्चन जनरल का। और इसी तरह से आप अपना एनालिसिस कर सकते हैं आप अपने कैटेगरी में। तो आशा करते हैं कि लगभग 150 के आसपास कट ऑफ चला जाना चाहिए यदि कि प्रथम दृष्टया हम लोग पेपर को देख रहे हैं। ऑलरेडी मैंने आंसर की डाल दिया है पेपर वन पेपर टू दोनों का, तो आप अपना आंसर की मैच कर लें। Thanks and take care.